चलो
सबको नमस्कार, सबको नमस्कार,
हाँ, सबको नमस्कार। बहुत अच्छा काम लगा हमारे को भी आपका, मजा आ गया, टाइम से खत्म हो गया, सबसे बड़ी बात तो है ना।
जी सर, thank you.
चलो Aman जी सामने आओ, चलो थोड़ा सा इधर को आ जाओ, महेंद्र भी आगे चल जाओ था।
तो दोस्तों फाइनली हमारी जर्नी स्टार्ट होती है तेईस तारीख को। तो देख सकते हैं अभी हम पहुंच चुके हैं तरंडा माता देवी के मंदिर और यहाँ पे हम लोगों ने दर्शन किए। अब गगस्थल में हमें हमारे दोस्त और चाचा श्री मिले, कुलदीप चाचा, जो कंपनी में साथ काम करते थे। और ये देख सकते हैं हम पीओ से आगे जो झरना आता है उसके दर्शन। और ये देख सकते हैं ऊंचे ऊंचे पहाड़, हिमाचल प्रदेश की हसीन वादियाँ। और फाइनली हम लोग पहुँच चुके हैं चांगो विलेज। ये चांगो विलेज का दृश्य है दोस्तों। और ये हमारा वर्क जहाँ पे हम काम करने वाले हैं। तो देख सकते हैं आप दोस्तों, ये हमारा काम जो है वो स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। तो देख सकते हैं आप लोग, देख सकते हैं दोस्तों हमारा स्ट्रक्चर जो है वो रेडी है। और अब परलिन का काम कर रहे हैं हम लोग। तो ये बीच में एक चट्टान आई गई थी, इसको तोड़ा जा रहा है। और देख सकते हैं दोस्तों पेंट और प्राइमर का काम भी शुरू हो चुका है। और फाइनली तो दोस्तों नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel के ऊपर एक और नए वीडियो में। तो देख सकते हैं हमारी roof बिल्कुल रेडी है और हम लोगों ने यहाँ पे roof इंस्टॉलेशन का काम बिल्कुल कंप्लीट कर दिया है। तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे स्मार्ट ग्रे कलर की Tata Durashine कंपनी की सीट इंस्टॉल की गई है। तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel के ऊपर एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel के ऊपर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो देख सकते हैं यहाँ पे हम लोगों ने roof इंस्टॉल कर दी है। तो ये टॉप का रिज है, देख सकते हैं। तो नीचे की तरफ को ये देख सकते हैं गटर बनाया गया है, सीमेंटेड गटर। तो जितना भी roof का पानी होगा वो इस गटर में जाकर बाहर की तरफ को निकल जाएगा। और इसकी निकासी के लिए, पानी की निकासी के लिए ये स्पेशली सीमेंटेड गटर बनाया गया है। और ये देख सकते हैं जिस कलर की हम लोगों ने roof इंस्टॉल की है उसी कलर के यहाँ पे स्क्रू भी लगाए गए हैं। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे जो टॉप का रिज लगाया गया है इसके ऊपर भी सेम कलर के स्क्रू और रिज लगाया हुआ है। तो दोस्तों देख सकते हैं आप यहाँ पे Tata Durashine कंपनी की स्मार्ट ग्रे कलर की roof इंस्टॉल की गई है। तो ये कार्य जो है वो हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट किन्नौर चांगो विलेज में किया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। यहाँ पे ये देख सकते हैं दोस्तों आप, ये सीमेंटेड नाली बनाई गई है। तो जितना भी पानी होगा इस नाली के ज़रिए आउटलेट हो जाएगा, बाहर को निकल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये इसकी चौड़ाई जो है वो पंद्रह इंच रखी गई है नाली की सेंटर की। और दोस्तों यहाँ पे एक डंगा लगा।
जो नीचे का भाग होता है प्रोफाइल सीट का, उसकी जितनी भी नालियां हैं सभी नालियों में स्क्रू लगने चाहिए। अगर नहीं लगाएंगे तो आपका जो भाग होगा सीट का वो उठ जाएगा और हवा के प्रेशर से सीट हमारी ख़राब हो जाएगी। तो देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे हम लोगों ने जो स्क्रू इंस्टॉल किए हैं आप लोगों को मैं बता देता हूँ। ये देख सकते हैं दोस्तों, इस नाली में मैंने ये स्क्रू इंस्टॉल करवाया है, आगे वाली नाली में स्क्रू नहीं है। और ये इस नाली में ऊपर की तरफ को आपके देख सकते हैं, एक नाली इस पर छोड़ के और टॉप पे जाके स्क्रू लगा हुआ है। तो सेम इसी जगह पे ऐसे है, इस जगह पे स्क्रू नहीं लगा है, सेंटर में स्क्रू लगा है और दोनों साइड की नालियां खाली हैं। तो दोस्तों इसका मतलब ये है कि ऑपोजिट साइड में हमने स्क्रू इंस्टॉल किए हैं। ऊपर की तरफ को दोनों साइड में स्क्रू है, सेंटर में एक है और यहाँ पे फिर से दो स्क्रू हैं। तो ऐसे ही अल्टरनेटिव स्क्रू लगाने होते हैं दोस्तों, ताकि हमारी सीट की जो स्ट्रेंथ है वो बनी रहे। और ज़्यादा स्क्रू लगाने से हमारी सीट जो होती है वो ख़राब हो जाती है। बहुत ज़्यादा स्क्रू भी नहीं लगाने चाहिए, अल्टरनेटिव स्क्रू लगाने से पकड़ पूरी बनी रहती है। तो ध्यान में रखना है आप लोगों ने, जितने भी स्क्रू करने हैं इंस्टॉल वो गैल्वेनाइज्ड और कलर कोटेड होने चाहिए और सेम कलर के, जिस कलर की हमारी सीट है उसी कलर के स्क्रू भी होने चाहिए, तभी आपकी roof देखने में अच्छी लगेगी। तो ये बात हो गई दोस्तों roof सीट के बारे में, स्क्रू के बारे में। अभी मैं आपको बताऊंगा अंदर जाकर इंटीरियर वर्क के बारे में, हमने क्या क्या किया हुआ है और सीलिंग कौन सी की है इसके बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि हमारा वीडियो और लोगों तक पहुंच सके। तो ले चलते हैं आपको अंदर की तरफ को। तो ये सामने की तरफ को देख सकते हैं दोस्तों, हमने ये बॉर्डर लगाया है एशियन वाइट कलर का, Tata Durashine की कंपनी की ये सीट है। और यहाँ पे स्टार स्क्रू इंस्टॉल किए गए हैं, यहाँ पे welding का कोई काम नहीं है। तो यहाँ पे जितना भी वर्क किया गया है प्री पेंटेड सीट यूज की गई है। तो यहाँ पे आपको बार बार पेंट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी इस फेसिए को। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये प्रिंटेड फेसिया है दोस्तों, और ये देखने में कितना मस्त लग रहा है दोस्तों, देख सकते हैं आप।
और यहाँ पे अभी हम आपको दिखाएंगे अब नेक्स्ट यहाँ की आउटर लाइन की सीलिंग के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हम लोगों ने यहाँ पे आउटर लाइन में लाइनर सीट इंस्टॉल की है। तो ये सीट जो है वो Tata Durashine कंपनी की zero point three seven M M thickness वाली सीट है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे टोटल हमारी सीट लाइनर सीट इंस्टॉल की गई है। और ये सीट जो है हमने टी सेक्शन के ऊपर फ्रेम बना के लगाई है ताकि हवा का जितना भी प्रेशर आएगा तो इस सीट को कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि हम लोगों ने लॉकिंग जो की है वो स्क्रू पच्चीस एम एम के स्क्रू ऊपर से लगाए हैं और सीट को लॉक कर दिया है। तो जितना मर्जी दबाव दे दो सीट हमारी नहीं उड़ेगी। तो दोस्तों अभी हम आपको ले चलते हैं अंदर की तरफ को। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हम लोगों ने यहाँ पे Tata Durashine कंपनी की लाइनर सीट इंस्टॉल की है। ये अनब्रेकेबल सीट है, इसको पेंट कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप इसके ऊपर चढ़ जाएंगे तब भी ये सीट टूटेगी नहीं, खराब नहीं होगी। तो दोस्तों पानी से भी इस सीट को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अनब्रेकेबल सीट, पेंट प्लस ना टूटने वाली ये सीट है हमारी liner sheet Tata Durashine company की, zero point three seven M M off white colour इसका। तो अभी आपको अंदर की तरफ और ले चलता हूँ मैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ये पानी की टंकी के लिए स्टैंड बनाए गए हैं। दो दो हज़ार लीटर की यहाँ पे तीन टंकियाँ रखी जाएंगी। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे हम लोगों ने एक दो टंकी स्टैंड के ऊपर रखी जाएंगी और एक टंकी इस स्टैंड के ऊपर रखी जाएगी और साथ में ये पौड़ी भी बना दी है। तो देख सकते हैं आप ये फ्रेम जो बनाया गया है वो पाँच फीट बाई पाँच फीट बाई पाँच फीट का बनाया गया है। तो नीचे को जो पोहे लगाए हैं हम लोगों ने वो एक एक फीट के लगाए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो गैलरी थी इसमें लाइनर सीट इंस्टॉल की गई है, देख सकते हैं आप टोटल। और यहाँ पे स्क्रू जो लगाए गए हैं वो स्टार स्क्रू लगाए गए हैं। स्टार स्क्रू की मदद से यहाँ पे देख सकते हैं आप लाइनर सीट इंस्टॉल की गई है। और ये बॉक्स देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ से ऊपर जाने के लिए पानी की टंकी को रखने के लिए एक रास्ता बनाया गया है। तो यहाँ से आसानी से आप ऊपर चढ़ सकते हैं और अपना कार्य कर सकते हैं। तो roof के अंदर जाने का यही रास्ता है। अभी मैं आपको जाकर दिखाऊंगा थोड़ी देर बाद। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हम लोगों ने यहाँ पे सीलिंग के लिए लाइट कटिंग का काम भी शुरू कर दिया है। तो ये देख सकते हैं सामने की तरफ को लाइट कटिंग कर दी गई है। तो यहाँ पे नौ वाट की चार लाइटें इंस्टॉल की जाएंगी इस रूम में। तो सभी जितने भी हमारे रूम है करीबन बारह फुट बाई दस फुट के, तो इन सभी में चार चार लाइटें इंस्टॉल करने वाले हैं हम लोग। तो देख सकते हैं आप ये हमारे इलेक्ट्रिशियन साहब हैं, तो इनका ही सारा काम है। तो इसमें आपको इनका नंबर भी मैं मेंशन कर दूंगा, मोबाइल नंबर। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे हमारा लाइनर सीट के लिए जो लाइट कटिंग का काम है वो शुरू हो गया है। तो दोस्तों अभी आपको ले चलता हूँ मैं किचन की तरफ। यहाँ पे वुडन कलर की लाइनर सीट इंस्टॉल की गई है। तो ये लोग देख सकते हैं आप लोग, ये वुडन कलर की लाइनर सीट है। और यहाँ पे हमारे फैब्रिकेटर भाई लाइट कटिंग का काम कर रहे हैं, देख सकते हैं आप।
तो दोस्तों जैसा कि आपको मैंने अभी बताया कि हमारा जितना भी यहाँ पे सीट इंस्टॉल हुआ है टोटल एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस सीट हम लोगों ने यहाँ पे इंस्टॉल की है। लाइनर इंटीरियर और एक्सटीरियर साइड को डाल के, एक्सटीरियर में भी हमारी काफ़ी लाइनर सीट इंस्टॉल हुई है और इंटीरियर में भी। और दोस्तों एक बहुत ही अच्छी बात बताने वाला हूँ आप लोगों को मैं, यहाँ पे एक सीट इंसू बोर्ड का इस्तेमाल किया गया है, इंसू थर्माकोल देख सकते हैं आप। ये सीट एक ऐसी सीट है, तो इस सीट के जो खासियत ये है कि इसके ऊपर आप गाड़ी भी चढ़ा देंगे तब भी ये सीट नहीं टूटेगी है। ये थर्माकोल इंसू इंसू सीट बोलते हैं इसको, इंसुलेशन सीट। तो ये बाल सेक्शन में यूज की गई है, देख सकते हैं आप, ये देख सकते हैं दोस्तों। तो इस कमरे को पूरे को इंसुलेशन किया जाएगा। इस कमरे का जितना भी टेम्परेचर होगा वो अंदर ही रहेगा, बाहर का टेम्परेचर अलग रहेगा। ये कमरा जो है बिल्कुल इंसुलेशन हो जाएगा। तो जैसे गर्मियों में इस बोर्ड से अंदर की तरफ को ठंडक रहेगी और सर्दियों में यहाँ पे गर्मी रहेगी। ये दोनों काम करेगा बोर्ड। और यहाँ पे हमारी कमरे की आवाज़ जो है दूसरे कमरे में भी नहीं जाएगी, तो इसका ये फायदा है। तो यहाँ पे टोटल कमरा जो है पूरा पैकअप कर दी जाएगा। और ये हमारे सूरज भाई जी हैं, बहुत ही अच्छे दोस्तों हमारे। तो, तो दोस्तों देख सकते हैं ये गेमर है, इनका भी यूट्यूब चैनल है, तो आप इनका यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं डिस्क्रिप्शन में इनका लिंक शेयर कर दूंगा। तो ये देख सकते हैं यहाँ का नज़ारा थोड़ा सा आप लोग। हिमाचल प्रदेश की हसीन वादियों के बीच बसा हुआ डिस्ट्रिक्ट किन्नौर का ये चांगो विलेज, जो अपनी सेब की खेती के लिए बहुत ही मशहूर है। यहाँ का जो एप्पल है वो टॉप टेन। दोस्तों अभी हम जा रहे हैं गांव में, तो ये रास्ता जाता है बगीचों से होकर। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप चारों तरफ के सेब के बगीचे और मटर के, और ये पानी की छोटी सी नहर। और यहाँ पे देख सकते हैं आप बहुत ही शानदार नज़ारा है यहाँ का। और यहाँ पे जो एप्पल लगे हुए हैं ये तो बहुत ही ज़बरदस्त हैं, देख सकते हैं आप। यहाँ पे पानी की कुल, इसमें बहुत सारा पानी जा रहा है, देख सकते हैं आप। और अभी हम लोग जा रहे हैं घूमने, क्योंकि अभी हमारा सामान नहीं आया है, वो आ रहा है रामपुर से। तो ये पानी देख सकते हैं, बहुत ठंडा है पानी दोस्तों ये वाला। और ये देख सकते हैं आप यहाँ की हसीन वादियाँ, बहुत ही शानदार। और ये सेब के पेड़ दोस्तों, ये सेब जो है वो अक्टूबर के महीने में फर्स्ट वीक में रेडी हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं पत्थर के डंगे लगाए गए हैं और यहाँ पे एक गेट लगाया गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ये नहर पुल छोटी सी आते हैं तो ट्रस देख सकते हैं आप, यहाँ पे ट्रस बनाई गई है दोस्तों। तो आपके सामने यहाँ पे जितनी भी हमने ट्रस बनाई है बिल्कुल साफ़ सुथरी है, इसमें एक्स्ट्रा लोहा हमने बिल्कुल भी नहीं लगाया है, जितनी ज़रूरत है उसी हिसाब से यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाया गया है, ट्रस बनाई गई है। तो दोस्तों आपने भी ध्यान में रखना है, बिना वजह का कोई लोहा आपने एक्स्ट्रा नहीं लगाना है। जितना भी आप स्ट्रक्चर लगाएंगे बिल्कुल साफ़ सुथरा लगाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, हमने इतना बड़ा स्ट्रक्चर वर्क काम किया है, तो हमारा जो देख सकते हैं स्ट्रक्चर में बिना मतलब का कोई भी लोहा नहीं लगा है, तो इसमें नुकसान होगा मालिक का, बिना मतलब का उसका लोहा जो है इस roof के ऊपर लग जाएगा। तो जो फैब्रिकेटर भाई हैं उन्होंने ध्यान रखना है, जितना भी आप स्ट्रक्चर वर्क रेडी करें वो बिल्कुल साफ़ सुथरा करें, मालिक का कोई नुकसान ना हो उसमें, और आपका काम भी मजबूत हो। जितनी रिक्वायरमेंट है आपकी स्ट्रक्चर के लिए तो उतना ही आप लोगों ने लगवाना है। तो दोस्तों मालिक के लिए एक और बात ध्यान में रखने के लिए है, जब आप घर के ऊपर roof लगवा रहे हैं, इतना पैसा खर्च कर रहे हैं, तो लोहे को रेड ऑक्साइड प्राइमर और पेंट करवाना बहुत ही अनिवार्य है, ज़रूरी है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो दोस्तों आपके जो roof लगाई होगी उसको कोरोजन की वजह से वो ख़राब हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप, हमने यहाँ पे जो परलिन लगाई है वो दो इंच बाई दो इंच की स्क्वायर पाइप की लगाई है। तो दोस्तों यहाँ पे इसकी जो थिकनेस है वो टू एम एम की है, दो एम एम थिकनेस। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो हमने ट्रसें बनाई हैं ये डेढ़ इंच बाई तीन इंच की स्क्वायर पाइप की बनाई है। तो दोस्तों आपने स्क्वायर पाइप का यूज़ करना है, वो उसकी थिकनेस चेक करनी है फैब्रिकेटर भाई ने कितनी है, दो एम एम से कम नहीं लगाना है। अगर आप इससे कम लगाएंगे तो जो आप आप स्क्रू इंस्टॉल करते हैं तो बार बार आप स्क्रू उस जगह पे इंस्टॉल नहीं कर पाएंगे और आपका जो है स्क्रू फ्री हो जाएगा। तो ध्यान में रखना है, जो भी आपने मटेरियल यूज़ करना है वो बेस्ट क्वालिटी का करना है। घर का काम एक बार होता है, बार बार नहीं होता है दोस्तों। तो दोस्तों हम सोचेंगे हमारे चार पैसे बच रहे हैं, तो ऐसा नहीं करना है। आपने घर के लिए जो roof बनवा रहे हैं उसके लिए बढ़िया मटेरियल यूज़ करना है। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हमने लाइनर सीट इंस्टॉल की है, तो इसमें भी हमने बिना मतलब का कोई एक्स्ट्रा लोहा नहीं लगाया है। तो दोस्तों एक और बात बता दूं मैं आपको, लाइनर सीट इंस्टॉल करने के लिए देख सकते हैं आप, इसको दिखाओ, लाइनर सीट इंस्टॉल करने के लिए हमने आठ फीट की सीट होती है, उसके लिए हमने तीन परलिन यूज़ की है स्क्वायर पाइप की, और चौथा हमारा बॉर्डर का एंगल आ गया। तो दोस्तों इसके लिए हमने बत्तीस बत्तीस इंच का गैप रखा है प्रति पाइप। तो इसमें हमने एक इंच बाई डेढ़ इंच की स्क्वायर पाइप यूज़ की है। और यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी हमने प्रोफाइल सीट यूज़ की है, देख सकते हैं दोस्तों आपको कहीं से भी कोई भी पार्ट ख़राब नहीं दिख रहा होगा। जो भी आप लोगों ने काम करना है तो दोस्तों साफ़ सुथरा काम करना है, काम में कोई गड़बड़ी नहीं करनी है। अगर आप ईमानदारी से काम करेंगे तो आपका काम अच्छा होगा और आपका काम आगे बढ़ेगा। तो दोस्तों जो हम सीट इंस्टॉल करते हैं प्रोफाइल सीट, चाहे किसी भी कलर की हो, तो उसके ऊपर जो लगने वाले स्क्रू हैं वो भी सेम कलर के ही लगाने हैं। अगर आप रेड सीट के ऊपर वाइट स्क्रू लगा देंगे तो देखने में वो गंदे लगेंगे। तो दोस्तों आगे आइए, यहाँ पे देख सकते हैं हमने लाइनर सीट के लिए जो हमने लाइनर सीट इंस्टॉल की है तो उसकी जो लॉकिंग की है तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने स्क्रू इंस्टॉल किए हैं। तो इस लाइनर सीट के ऊपर मैं आराम से खड़ा हो सकता हूँ। देख सकते हैं आप, ये ख़राब नहीं होगी, टूटेगी नहीं, और ये अनब्रेकेबल लाइनर सीट है। तो दोस्तों ध्यान में रखना है, जब भी आप अपने घर का काम करवाएं तो बेस्ट क्वालिटी का ही मटेरियल लगवाएं, थर्ड क्लास। तो फाइनली देख सकते हैं दोस्तों हम लोग काम ख़त्म कर चुके हैं अपना, और देख सकते हैं आप आप सभी लोग एंजॉय कर रहे हैं। सभी ने किनौरी कैप पहनी हुई है और हम लोग जा रहे हैं वापस। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो या हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अपनी जगह का नाम ज़रूर लिखें कहाँ से आप वीडियो देख रहे हैं। तो दोस्तों बहुत अच्छा लगा हमें और हम लोग जा रहे हैं अब घर वापस। तो ये कुछ यादें हमारे कुछ फ़ोटोग्राफ्स जो आपके साथ हम लोग शेयर कर रहे हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब।